ब्लीच में केमिकल होने के कारण हमारी स्किन बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है। तो आज मैं आपके लिए एक ऐसी होम रेमेडी लेके आई हूँ जो आपकी घर में नेचुरल तरीके से आप ब्लीच कैसे कर सकते हैं। आप इसे हफ्ते में एक बार करें और देखिए अपने चेहरे पे एक अलग सी चमक। नमस्कार, welcome to my channel. आप सब कैसे हैं? मेरे चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर करें। तो सबसे पहले मैंने यहाँ एक चम्मच बेसन लिया है। बेसन हमारी स्किन को क्लीन करता है, एक पॉलिश का काम करता है स्किन के लिए। और आधा चम्मच मैंने यहाँ मुल्तानी मिट्टी ली है। मुल्तानी मिट्टी हमारी स्किन को क्लीन करता है। और आलू का रस लेंगे। आलू को ग्रेट करके उसका रस ले लिया है मैंने, उसका रस निकाल के। इसके बाद टमाटर का रस लेंगे। टमाटर हमारे स्किन के लिए बहुत ही अच्छा है और हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा क्लीन करता है। नींबू का रस, नींबू का रस 10 से 12 बूंद लेंगे। ये हमारी स्किन में ब्लीच का काम करता है। और सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद चेहरे को अच्छे से क्लीन कर लें। क्लीन करने के बाद इसे आप लगा के आधे घंटे के लिए छोड़ दें। आधे घंटे बाद आप इसे नॉर्मल पानी से धो दें। आप देखेंगे कि आपकी स्किन में बहुत ज़्यादा ग्लो आ गया है, बहुत ज़्यादा चमक आ गई है और ये आपके हेयर को कलर नहीं करेगा। ये एकदम नेचुरल तरीका है ब्लीच का। आप इसे एक बार इस्तेमाल करके देखें और अपने चेहरे पे खुद फ़र्क देखें।